लोकसभा चुनावों से पहले हिमाचल में बड़े परिवर्तन के संकेत मिल रहे हैं। सत्ता में संतुलन साधने के लिए दिल्ली में चल रही हलचल कभी भी सामने आ सकती है। वित्तीय हालात से लेकर प्रशासनिक कमजोरियों में सुधार करने सहित कई पहलुओं पर कांग्रेस हाईकमान सख्त दिख रहा है। रूठे कांगड़ा सहित वरिष्ठ नेताओं को अधिमान देने और क्षेत्रीय संतुलन को साधने में रही कमजोरियों को भी लोकसभा चुनाव से पहले ठीक किया जा सकता है। मंत्रियों की परफॉर्मेंस और वरिष्ठता को लेकर भी सियासी कश्मकश चल रही है। ऐसे में आने वाले समय में कई बड़े फेरबदल देखने को मिल सकते हैं। प्रदेश की राजनीति में पिछले कुछ समय से मचे घमासान के बीच दिल्ली के गलियारों में सियासी गुणा भाग शुरू हो गया है। प्रदेश में बने आर्थिक हालात को हैंडल करना बड़ा एवं गंभीर मसला बना माना जा रहा है। इससे जुड़े हर पहलू को बारीकी से देखा जा रहा है। इतना ही नहीं, प्रशासनिक कमजोरियों और ब्यूरोक्रेसी से जुड़े मसले भी केंद्रीय हाईकमान के समक्ष उठ रहे हैं। सत्ता में ब्यूरोक्रेसी की भागीदारी और मौजूदा परिस्थितियों से बने सियासी हालत पर बड़े स्तर पर मंथन के बाद बदलाव की पृष्ठभूमि तैयार हो रही है। कांग्रेस के सत्ता में होने के बावजूद वरिष्ठ नेताओं की सरकार में भागीदारी न होने से उपजे हालात के बाद दिल्ली की चिंताएँ हिमाचल में नए संयोग बना रही हैं। मंत्रियों की परफॉर्मेंस और जनता की दी गई गारंटियों को लागू करने के लिए भी मेगा प्लान बनाते हुए बदलाव के लिए आधार बनाया जा रहा है, जिससे लोकसभा चुनावों से पहले हालत में नयापन लाया जा सके। दिल्ली की सत्ता में वापसी के प्लान पर काम कर रहे कांग्रेस हाईकमान ने सभी प्रदेशों के हालत पर अलग अलग मंथन शुरू किया है। इसके तहत कांग्रेस की सत्ता वाले राज्यों के हालत पर पार्टी हाईकमान अलग से मंथन कर रहा है। प्रदेश के सबसे बड़े जिला में बने संतुलन बनाने के लिए कांग्रेस नए प्लान के साथ मैदान में उतरने को रोड मैप बनाएगी, ताकि विपक्ष द्वारा उठाए जा रहे मुद्दों को आसानी से हैंडल किया जा सके। पहाड़ से सारे सियासी मसलों को सुलझाने के लिए आने वाले दिनों में बड़े परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं। Bureau report, ENTV.